नमस्कार, आशा करते हैं कि आप सब लोग ये लैम्प बना रहे होंगे और जैसे जैसे दिवाली पास आ रही है आपका घर आपके खुद के बनाए हुए मैथमेटिकल लैम्प से जगमगा रहा होगा। तो आज की सीरीज का ये पांचवा लैम्प हम आपके साथ बनाएंगे और वो कुछ ऐसा दिखेगा और इसका नाम है icosahedron. और इस लैंप को बनाने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है वहां से इसकी पी डी एफ को डाउनलोड कर लें और उसकी दस कॉपी निकाल लें। तो ये बहुत ही खूबसूरत लैंप बनके तैयार हो गया है और जितना सुंदर ये लैंप है उतनी सुंदर इसके पीछे की गणित भी है। तो ये लैंप बीस ट्रायंगुलर faces से मिलके बना हुआ है और इसको icosahedron भी हम इसीलिए बोलते हैं क्योंकि आइकोसा मतलब बीस और हेड्रन मतलब faces, और इसके हर vertex पे पांच इक्विलेटरल ट्रायंगल आके मिल रहे हैं। और इससे पहले हमने एक लैंप बनाया था टेट्राहेड्रन, उसके हर vertex पे तीन ट्रायंगल्स आके मिल रहे थे, और जो ऑक्टाहेड्रन बनाया था उसके हर vertex पे चार इक्विलेटरल ट्रायंगल्स आके मिल रहे थे। और आज जो आइकोसा बनाया है उसके हर vertex पे कितने देखे, पांच इक्विलेटरल ट्रायंगल्स आके मिल रहे हैं। तो अगर हम एक और ट्रायंगल यहाँ पे जोड़ दें, यानी पांच की जगह छह कर दें, तो ये स्ट्रक्चर फ्लैट हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि ये जो एंगल है वो साठ डिग्री का है और अगर सिक्स टाइम सिक्सटी करेंगे तो वो थ्री सिक्सटी होगा, तो ये स्ट्रक्चर फ्लैट हो जाएगा। और अगर हम आइकोसा के मिड पॉइंट्स को मिला दें तो हमें डोडेका मिलेगा। ये बाहर आइकोसा है और इसके हमने faces के मिड पॉइंट्स को मिला दिया तो इसके अंदर बैठा है डोडेका। तो इनको हम डुअल स्ट्रक्चर कहते हैं, जो हमने पिछले एपिसोड्स में भी बात करी थी जिनकी। एक और काफी मजेदार बात यह है कि अगर इन दोनों कोनों को हम इन दोनों कोनों से जोड़ दें, यानी डायगोनली अपोजिट कोनों को अगर हम जोड़ दें तो बीच में हमें एक रेक्टेंगल मिलेगा और जो वो रेक्टेंगल होगा वो गोल्डन रेशियो में होगा। इससे पहले हमने क्यूब में भी एक चीज देखी थी कि क्यूब के जो रेक्टेंगल्स थे वो one is to root two के रेशियो में थे और जो आइकोसा के अंदर रेक्टेंगल्स होंगे वो गोल्डन रेशियो में है। तो आपको यहाँ पे तीन रेक्टेंगल्स दिख रहे होंगे, रेड, ब्लू और येलो। तो अगर इन रेक्टेंगल्स को हम जोड़ देंगे सारे कोनों को तो हमें आइकोसा मिल जाएगा। तो ये बाहर वाला स्ट्रक्चर में आप देख पा रहे होंगे कि ये बाहर हमें आइकोसा दिख रहा है। और इसमें काफी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम ये भी सोच सकते हैं कि अगर हमें इन सारे vertex को यानी सारे कोनों को हमें अगर कवर करना है और रास्ता आपका रिपीट नहीं होना चाहिए तो आप कौन सा पाथ चुनेंगे। और इस प्रॉब्लम को हैमिल्टोनियन पाथ भी बोलते हैं। तो इसी icosahedron से काफी इंटरेस्टिंग शेप्स भी बनती है। तो जो फुटबॉल आप देखते हैं वो इसी से बनती है। और वो कैसे बनती है कि अगर हम इसकी लेंथ को वन थर्ड काट दें तो हमें जो शेप मिलेगा वो पेंटागन मिलेगा और हेक्सागन मिलेगा, तो वो हमारी फुटबॉल होती है। और जो जियोडेसिक डोम्स बनते हैं उनका बेसिक स्ट्रक्चर भी icosahedron ही होता है। और हमने हमारी लैब में भी पाँच फीट, दस फीट और पच्चीस फीट की भी एक जियोडेसिक डोम्स बनाई है।